हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे और अपनी पढ़ाई को रेगुलरली अच्छे से कर रहे होंगे। चलिए इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे class six, seventh and eighth की worksheet नंबर है gs14, जो कि 27 ऑफ नवंबर 2021 की worksheet है। आज का सब्जेक्ट बेटा जेनेरिक होना चाहिए था, बट यहाँ इन्होंने इंग्लिश लिखा हुआ है। और आज का जो हमारा टॉपिक है वो है Pollution. तो चलिए इस worksheet को हम स्टार्ट करते हैं। नीचे देखिए हमें फोर पिक्चर्स दिखा रखी हैं। पिक्चर ए में हमें चिमनी दिखा रखी है और इस चिमनी से धुआं यानी कि स्मोक बाहर आ रहा है और इस वजह से एयर Pollution होगा, ठीक है। पिक्चर बी में हमें दिखा रखा है कि यहाँ पे एक आदमी है जो काफ़ी ज़्यादा इरिटेटेड दिख रहा है, हमें परेशान दिख रहा है और पीछे से बहुत सारी आवाज़ आ रही है, यानी यहाँ पे हमें नॉइज़ Pollution दिखा रखा है, ठीक है। सी पार्ट में हमें दिखा रखा है कि यहाँ पे एक रिवर नदी है जिसमें सीवेज का वाटर आकर गिरता है और इस वजह से जो ये रिवर है वो पॉल्यूट हो रही है, प्रदूषित हो रही है, ठीक है, यानी पानी हमारा प्रदूषित हो रहा है। डी पार्ट में हमें दिखा रखा है बहुत सारे व्हीकल्स हैं, गाड़ियां हैं जिनसे धुआं निकल रहा है, क्योंकि इनके अंदर पेट्रोल, डीजल या जिस चीज़ से भी ये चलते हैं वो फ्यूल का बर्निंग यहाँ पे होता है और उससे Pollution जनरेट होता है, तो वो Pollution यहाँ पे दिखा रखा है। तो इन चारों पिक्चर्स को देखकर हम ये समझ पा रहे हैं कि यहाँ पे हमें दिखा रखा है कि Pollution किन किन तरीक़ों से होता है, चाहे वो एयर Pollution हो, वाटर Pollution हो या नॉइज़ Pollution हो। तो ये कुछ तरीके हैं जिनसे ये पॉल्यूशंस होते हैं, ठीक है। अब इन पिक्चर पे बेस्ड हमें कुछ क्वेश्चंस दे रखे हैं जिनके आंसर हमें लिखने हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, what is coming out of the chimney in picture A. Picture A में इस चिमनी से बाहर क्या निकल रहा है? तो हमने अभी पढ़ा कि इस चिमनी से बाहर स्मोक यानी कि धुआं निकल रहा है। चलिए इन सबके हम आंसर लिख लेते हैं। तो देखिए क्वेश्चन नंबर वन का आप आंसर लिखेंगे, smoke is coming out of the chimney, यानी चिमनी से बाहर क्या निकल रहा है? स्मोक यानी कि धुआं निकल रहा है। क्वेश्चन नंबर टू है, why is the man in picture B feeling irritated. इस पिक्चर बी में जो हमें आदमी दिख रहा है वो इरिटेटेड क्यों है? तो चलिए इसका आंसर देखते हैं। तो इसका आप आंसर लिखेंगे, the man is feeling irritated because of the noise. यहाँ पे बहुत सारा शोर आ रहा है, नॉइज हो रही है, इस वजह से ही आदमी इरिटेटेड फील कर रहा है। थर्ड क्वेश्चन है, what is shown in picture D. ये जो पिक्चर डी है इसमें हमें क्या दिखाया हुआ है? तो हम आंसर लिखेंगे, pollution due to vehicles is shown in picture D, यानी गाड़ियों की वजह से Pollution हो रहा है, यही हमें पिक्चर डी में दिखाया हुआ है। फोर्थ क्वेश्चन है, What, how does water in rivers get polluted as shown in picture C. Picture C में जो हमें दिखा रखा है उसे देखकर बताना है कि Pollution पानी के अंदर यानी रिवर के अंदर कैसे होना होता है, ये आपको एक्सप्लेन करना है। तो आप इसका आंसर लिखेंगे, river water get polluted due to addition of sewage in the river. तो रिवर वाटर पॉल्यूटेड कैसे होता है? क्योंकि उसमें सीवेज का एडिशन हो जाता है और इस वजह से जो रिवर है वो पॉल्यूट हो जाती है, रिवर का वाटर है वो गंदा हो जाता है। ठीक है, अब हमें नीचे कुछ क्वेश्चंस दे रखे हैं, चलिए इन क्वेश्चन के हम आंसर लिख लेते हैं। ट्रू फॉल्स हमें बताने हैं, कौन सा स्टेटमेंट ट्रू है, कौन सा स्टेटमेंट फॉल्स है। फर्स्ट पार्ट है we can throw garbage in open areas. क्या हमें गार्बेज यानी कूड़ा कचरा ऐसे खुले एरिया में फेंकना चाहिए? तो आंसर है नो, यानी ये फॉल्स है। सेकेंड पार्ट है growing more and more trees can improve the quality of air. तो अगर हम ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ पौधे लगाते हैं तो क्या उससे हवा की क्वालिटी अच्छी हो जाएगी? तो बिल्कुल, अगर हम ज़्यादा पेड़ पौधे लगाएंगे तो ज़्यादा ऑक्सीजन जनरेट होगा और इससे एयर क्वालिटी इम्प्रूव होगी। थर्ड पार्ट है car pooling is a good option to control air pollution. तो बच्चों कार पूलिंग का मतलब होता है एक ही कार से कई सारे लोग, अ, यात्रा करें, जैसे कि हम बस में करते हैं, उसको हम बस पूलिंग की तरह हम दे, देख सकते हैं। अगर हम क्या, जैसे मान लो पांच लोग हैं, पांच लोगों को एक जगह काम करने जाना है और पांचों लोग अपनी अपनी कार लेकर जाते हैं, तो यानी कि पांच गाड़ियों से Pollution होगा। अगर वो लोग पांचों लोग एक ही कार में बैठ जाएं और फिर यात्रा करें, तब क्या होगा कि सिर्फ एक ही गाड़ी से प्रदूषण निकलेगा, यानी प्रदूषण पाँच गुना कम हो गया है। तो कार पूलिंग हमेशा एक अच्छा ऑप्शन होता है, ये ट्रू है। फोर्थ पार्ट है we can use polluted water to make food. क्या हम पॉल्यूटेड वाटर से खाना बना सकते हैं? नहीं बना सकते हैं, तो ये स्टेटमेंट फॉल्स है। नेक्स्ट है if animals eat garbage thrown in open they may also fall sick. तो बच्चों जो गार्बेज के अंदर हम कभी खाना रख देते हैं, उसे फेंक देते हैं, तो उससे जो भी जानवर खाते हैं वो बीमार हो सकते हैं उससे, तो ये स्टेटमेंट ट्रू है, सही है। सिक्स्थ पार्ट है it is safe to throw harmful waste and chemicals into the rivers. तो कभी भी हार्मफुल जो वेस्ट है या केमिकल है उसको रिवर में नहीं फेंकना चाहिए, क्योंकि उससे नदी का पानी पॉल्यूटेड होता है और उस पानी को हम अगर इस्तेमाल करते हैं या उसको खेतों में डाला जाता है तो हर एक तरीके से वो हम हमारे लिए हार्मफुल है। तो ये स्टेटमेंट फॉल्स है, क्योंकि इन्होंने कहा है कि अगर हम नदी के अंदर केमिकल डाल देते हैं या वेस्ट डाल देते हैं तो वो एक अच्छा ऑप्शन है, वो अच्छा ऑप्शन नहीं है, वो सेफ़ नहीं है, ठीक है। तो सेकेंड पार्ट हमारा कंप्लीट हो गया। अब हम देखते हैं हमारा नेक्स्ट पार्ट जिसमें हमें कहा है choose the appropriate word from the box given below and fill in the blanks. In words को हमें नीचे जो ब्लैंक्स दे रखे हैं वहाँ पे फिल करना है। फर्स्ट है harmful gases present in the atmosphere pollute rain water, तो फर्स्ट में आ जाएगा हार्मफुल। सेकंड है eating food made up of polluted water may cause diseases, यानी कि अगर हम खाने को पॉल्यूटेड वाटर यानी गंदे पानी से बनाते हैं तो उससे हमें बीमारियां हो सकती हैं। थर्ड है smoke coming out of the vehicles cause air pollution, हमारी गाड़ियों से जो स्मोक uh, बाहर आता है उससे एयर Pollution होता है। फोर्थ पार्ट है we need fresh air to keep our lungs healthy, हमें अपने लंग्स को हेल्दी रखने के लिए कैसी हवा चाहिए होती है, तो फ्रेश यानी कि साफ हवा चाहिए। फिफ्थ है loud speakers can cause noise pollution, loud speaker से शोर होता है और इस वजह से उससे नॉइज़ Pollution हो सकता है, होता है बल्कि, ठीक है। और सिक्स पार्ट है some wise shopkeepers use only paper bags and avoid plastic bags, तो वो शॉपकीपर अच्छे होते हैं, कुछ हैं ऐसे शॉपकीपर जो अच्छे होते हैं जो कि पेपर बैग को यूज़ करते हैं और प्लास्टिक बैग नहीं यूज़ करते हैं, ठीक है बच्चों। तो ये थी आज की हमारी worksheet एंड I hope आप सभी को ये worksheet अच्छे से समझ में आई होगी। और बच्चों अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसको ज़रूर लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.